Hello friends, welcome to our channel Women Of Essence. और आज का वीडियो डेडिकेटेड है उन लोगों को जो वैकेशंस में कहीं ना कहीं से घूम कर आए हैं या फिर वो कहीं घूमने जाने की तैयारी में हैं। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो, क्योंकि आज के वीडियो में मैं कुछ ऐसी accessories या फिर gadgets के बारे में आपसे शेयर करूंगी जिन्हें traveling के दौरान हम सब यूज़ करते हैं। इनमें से बहुत सारे gadgets ऐसे हैं जिन्हें मैं पहले से यूज़ करती हूँ और कुछ ऐसे हैं जिन्हें मैं एकदम नए आपके साथ इंट्रोड्यूस करने वाली हूँ। तो शुरू करते हैं आज का video. Let's dive into the video. तो सबसे पहला जो गैजेट मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है ये Neck pillow. और ये एक ऐसा Neck pillow है जिसे आप traveling के दौरान यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर इसे क्लोज़ करने के लिए एक बटन प्रोवाइड किया गया है और साथ ही एक यहाँ पर पाउच भी दिया गया है और इस पाउच में आप अपना iPad या फिर ईयरफोन्स को स्टोर कर सकते हैं सो that ये आपके लिए हैंडी हो सके। और इस Neck pillow के साथ हमें मिल जाती है टेन ईयर्स की वारंटी और साथ ही यहाँ पर एक हुक दिया हुआ है जिसकी मदद से हम इसे हैंग कर सकते हैं। इस Neck pillow को हम ट्रेन, प्लेन या कार कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही हम में से बहुत सारे लोग बैठे-बैठे ही झपकी ले लेते हैं और उस कंडीशन में भी ये हमारी नेक को एक बहुत अच्छा सपोर्ट प्रोवाइड करती है। और traveling के दौरान जो हमें नेक पेन की प्रॉब्लम हो जाती है उसको बचाने के लिए ये एक काफ़ी अच्छा गैजेट है। टेक्नोलॉजी की इस एरा में आप टेक्नोलॉजी से काफ़ी ज़्यादा इनकार नहीं कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन या फिर टैबलेट्स ये सब हमारे साथ जाते हैं जब हम किसी न किसी ट्रिप पर जाते हैं, इन्हें छोड़कर हम कहीं नहीं जा सकते। और इसलिए मैंने अपना traveling का अगला गैजेट जो चूज़ किया है वो है ये Mobile holder. और ये एक काफ़ी सॉलिड Mobile holder है जो कि मटेरियल से बना हुआ है मेटल के। इसको आप अलग-अलग डायरेक्शन में आप जैसे कंफर्टेबल हों आप इस, अ, Mobile holder को एडजस्ट कर सकते हैं। लगातार आप जब किसी वीडियो को या फिर किसी मूवी को देख रहे होते हैं तो उस समय इस तरह का होल्डर काफ़ी ज़्यादा काम आता है। इसमें आप लेट कर भी अपने अकॉर्डिंग, अ, एंगल को एडजस्ट कर सकते हैं और अपनी आइज़ को एक कंफर्ट जोन में ला सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा स्टर्डी है और साथ ही इसमें नीचे की तरफ चार ऐसे पैड्स प्रोवाइड किए गए हैं जो इसको एंटी स्लिप बनाते हैं। तो ये आपके पैकिंग में ज़रूर होना चाहिए। और अगली accessories जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहती हूँ वो है ये traveling bags. आप मेरे हाथ में कई सारे और अलग-अलग साइज़ के ये traveling bags को देख पा रहे हैं और ये सभी आपके पैकेजिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं आपके सामान को अलग-अलग और सेग्रीगेटेड रखने के लिए। और ये मैश बैग्स हैं इसलिए इसमें एयर का फ्लो अच्छी तरह से बना रहता है और साथ ही इसमें जो जिप दी गई है ये भी काफ़ी सुपीरियर क्वालिटी की है। जब हम बात कर रहे हैं पैकिंग की तो मैं आपके साथ एक बैग का सेट और भी शेयर करना चाहूँगी। और ये कुछ ऐसे चार पीस वाले Packing bags हैं जो अलग-अलग साइज़ के हैं। और इस सेट की जो सबसे अच्छी चीज़ मुझे ये लगी कि अगर एक सिंगल व्यक्ति ट्रैवल कर रहा है तो उसकी पैकिंग के लिए ये एक पूरा कॉम्बो प्रोवाइड करता है।
इस बड़े बैग में तीन से चार पेयर ऑफ क्लोथिंग्स रखी जा सकती हैं। इसके बाद इसमें आप अपने अंडरगारमेंट्स को स्टोर कर सकते हैं और साथ में दिए गए ये दो बैग्स में आप अपना टॉयलेटरी, मेकअप या फिर कोई दूसरे निकनैक्स को स्टोर कर सकते हैं।
तो यहाँ पर आप three pairs of clothing set को देख रहे हैं और ये तीनों ही इस बड़े बैग में आसानी से आ जाते हैं। और इसके दूसरे छोटे बैग में हम स्टोर करेंगे अंडरगारमेंट्स को। और बड़े वाले पाउच की बात करें तो यहाँ पे हमने टॉवल, सॉक्स और हैंकीज़ को स्टोर किया है। और सबसे छोटे पाउच की बात करें तो यहाँ पर टॉयलेटरी आइटम्स के छोटी पैकिंग्स को आप आराम से स्टोर कर सकते हैं। वन पर्सन के लिए travel का एक कंप्लीट सेट रेडी है। और इसके बाद जो मेरी सबसे फेवरेट एक्सेसरी है उसके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगी और ये है एक Waist bag. और ये Waist bag कमर पर बांधने के लिए डिज़ाइन है। इसमें एक ये बेल्ट दी गई है। इसकी टोटल साइज 75 सेंटीमीटर्स की इसमें बेल्ट दी गई है, जिसे यहाँ से आप डिटैच कर सकते हैं और आसानी से लगा सकते हैं। इसके अलावा इसमें कई सारे पॉकेट्स भी दिए गए हैं। इसमें पीछे की तरफ एक रियर पॉकेट दी गई है और फ्रंट की तरफ छोटी और बड़ी टोटल थ्री पॉकेट्स हमें प्रोवाइड की गई हैं। और अपने पर्सनल निकनैक्स और फ्रीक्वेंट यूज़ होने वाले सामान को आप इस बैग में ज़रूर स्टोर कर सकते हैं। मोबाइल, टिकट्स, आपके कुछ पैसे, साथ ही आपका ईयरफोन्स, ईयरबड्स और बहुत सारे ऐसे निकनैक्स आप इसमें स्टोर कर सकते हैं जिन्हें फ्रीक्वेंट यूज़ करना होता है। बस सिंपली आपको इसे अपनी वेस्ट पर बांध लेना है and you are good to go. और इस तरह के बैग्स travel के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं क्योंकि इसमें आपके हैंड्स फ्री रहते हैं किसी भी एक्टिविटी को करने के लिए। और travel के अलावा भी आप आउटडोर किसी भी एक्टिविटी जैसे साइकिलिंग, बाइकिंग या फिर रनिंग और एक्सरसाइज वगैरह में भी आप इस तरह के बैग को ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। और ये मेरा काफ़ी ज़्यादा फेवरेट बैग है और आप इसे travel के लिए एक मस्ट have accessory के रूप में ले सकते हैं। हमें से बहुत सारे लोगों को travel के दौरान रीडिंग का काफ़ी ज़्यादा शौक होता है, उनके लिए ये accessories अपने साथ ले जाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। ये है एक रीडिंग लैंप जो कि रिचार्जेबल रीडिंग लैंप है। यहाँ से इसे रिचार्ज किया जाता है और साथ ही ये एक टच बटन के साथ काम करता है। यहाँ पीछे की तरफ इसमें एक टच बटन दिया गया है और साथ ही इसमें तीन लाइट के मोड्स दिए गए हैं, warm yellow light, white light और लो वाइट लाइट। इसके अलावा जो इसका मेन फीचर है वो है ये क्लिप, और इस क्लिप की मदद से आप इसे किसी भी टेबल के साइड में बुक पर इसे फंसाकर अपना रीडिंग कर सकते हैं। और साथ ही ये काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल है, आप इसे कहीं पर भी कैसे भी डायरेक्शन में घुमा सकते हैं। तो इस तरह आप देख रहे हैं कि ये कितना ज़्यादा यूज़फुल लैंप है और जिसे भी नाइट रीडिंग का या travel में रीडिंग का शौक है वो इसे अपनी पैकिंग के आइटम में ज़रूर शामिल करें।
तो अब बात कर लेते हैं अपनी लास्ट एक्सेसरी या फिर गैजेट की। मैं बात कर रही हूँ ऐसे दो Pill boxes की जो कि मुझे सेट ऑफ टू में मिले हैं। चलिए इसे खोल कर देख लेते हैं।
तो इस बॉक्सेस के अंदर काफ़ी सारे छोटे-छोटे सेक्शंस दिए हुए हैं और हर सेक्शन का अपना एक अलग लिड यहाँ पर दिया गया है। और इसकी ओपनिंग और क्लोजिंग की बात करें तो इसको ओपन करना और क्लोज करना भी ईजी है। और इसमें सभी सेक्शंस अलग-अलग शेप और साइज़ के हैं ताकि इसमें आप अलग-अलग शेप और साइज़ के पिल्स को स्टोर कर सकें।
और इसकी जो प्लास्टिक की क्वालिटी है वो मैं मेंशन करना चाहूँगी, थोड़ी सी कॉम्प्रोमाइजिंग है। और इसके अलावा अगर हम एयर टाइट होने की बात करें तो ये उतने ज़्यादा एयर टाइट भी नहीं है, इसलिए इसमें पिल्स को ओपन करके रखना थोड़ा सा रिस्की है। आप चाहें तो पिल्स को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके पैकिंग के साथ इसके अंदर रख सकते हैं। मैंने इसे कैसे यूज़ किया है मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। और आप देख पा रहे हैं इसमें मैंने अपनी कुछ ज्वेलरीज़ को, इयररिंग्स को और छोटे-छोटे मेकअप के सामान को इसमें स्टोर करके रखा है और इसमें से काफ़ी ज़्यादा अच्छे से स्पेस में वो आ चुका है। और इस तरह इसमें छोटे-छोटे सामानों के मिस होने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है, आपको तुरंत मिल जाते हैं ये सामान traveling के टाइम में।
और अब आपकी बारी है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप इस तरह के बॉक्स में कौन से आइटम्स को रखना प्रेफर करेंगे।
तो ये थी हमारी accessories जिन्हें हमने आज के वीडियो में कवर किया है। वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा था इसलिए हम लेकर आएंगे इस वीडियो का पार्ट टू। और पार्ट टू के लिए अनाउंसमेंट ये है कि अगला पार्ट होने वाला है विमेन स्पेशल, यानी कि अगले पार्ट में हम उन सभी accessories और gadgets को कवर करने वाले हैं जिन्हें विमेंस को travel के दौरान अपने पास रखना चाहिए। तो आप अगर इस चैनल पर नए हैं या फिर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिल सके। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसे एक लाइक ज़रूर कीजिए, आपका एक लाइक हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और इंस्पिरेशन का सोर्स होता है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट यानी कि अपने नेक्स्ट वीडियो में।